जी हाँ नमस्कार। आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। हरियाणा में पिछले दिनों क्लर्क, ग्राम सचिव, पटवारी, कनाल पटवारी, जेई आदि की बहुत ज़्यादा वैकेंसी निकली थी और सरकार की तरफ से आश्वासन भी मिल रहे थे, स्टेटमेंट भी हम देख रहे थे कि सरकार चाहती है कि इलेक्शनों से पहले ये भर्ती पूर्ण हो। लेकिन फिर से इन वैकेंसियों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। सरकार की मजबूरी कहें या अन्य प्रक्रिया कहें, लेकिन जो बच्चे तैयारी करने में जुटे थे, अकेडमी में जाने लगे थे, कोई दूसरे कामों में लगे थे, कोई प्राइवेट जॉब पर था, वे वहाँ से हटकर सारा अपना जो है मास्टरमाइंड हरियाणा में वैकेंसी भर्ती से रिलेटेड तैयारी में लगा दिया था। लेकिन अब जो फिर से इन्होंने आवेदन मांगे हैं इन्हीं भर्तियों के, तो कह सकते हैं कि 22 तक इनके आवेदन होंगे। 22 मान लीजिएगा एवरेज में, आप देख सकते हैं लिस्ट हमने दिखाई हुई है स्क्रीन पर। तो उसके बाद में और आचार संहिता लगने के बीच का जो टाइम है वो ये है कि 15 से 18 दिन का है। क्या 15 से 18 दिन में सरकार एग्जाम करा पाएगी? बड़ा प्रश्न चिन्ह है, हो ही नहीं सकता एग्जाम हो, क्योंकि एक तो वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा वैकेंसी निकाल दी सरकार ने, अलग अलग पोस्ट है और अच्छी तादाद में हरियाणा के लोगों ने इन वैकेंसियों के फॉर्म अप्लाई किए हैं। तो एग्ज़ाम होता हुआ बिल्कुल स्पष्ट नहीं दिखाई दे रहा है। जैसे सरकार कह रही थी कि हम इन वैकेंसियों को इलेक्शनों से पहले परिपूर्ण करा लेंगे, वो अब डगमगा गया है। तो कह सकते हैं कि युवा फिर से परोसे जा रहे हैं। जैसे पीछे जो सरकार होती थी इलेक्शनों से तीन महीने पहले भर्ती खूब निकालती थी और इलेक्शन होने के बाद उनको कैंसिल कर देती थी। क्या ऐसी ही परिस्थिति अब की बार होने वाली है? क्या अब की बार फिर से युवा ऐसे ही पिसते जाएंगे चुनाव के नाम पर? सरकार से आग्रह है कि जैसे अ, अ, कानून व्यवस्था होती है, कोर्ट का काम होता है, जैसे सीबीआई है, जांच एजेंसी सीबीआई है, जैसे इलेक्शन कमीशन है, इसी तरह का आयोग एक जो है भर्ती से रिलेटेड होना चाहिए। चाहे किसी भी प्रकार की परिस्थिति हो, समय के अनुसार भर्ती निकलती रहे। अगर सरकार के अंडर में ये भर्ती आयोग रहेगा तब तक इलेक्शनों पर ही, इलेक्शनों के समय ही ये भर्ती निकालेंगे और बेरोजगार फिर से पिसते जाएंगे। यानी एक अलग आयोग बनाना है जिसमें सरकार का कोई हाथ नहीं होगा। जैसे सीबीआई होता है, इलेक्शन कमीशन होता है, उसकी तर्ज पर एक आयोग बनना चाहिए। तो आपको भी पता है कि अब एग्ज़ाम होना बड़ा कठिन है इलेक्शनों से पहले पहले। भर्ती तो पूरी होने की बात अलग है, क्योंकि हो ही नहीं सकती भर्ती कंप्लीट इलेक्शनों से पहले, दिन ही काफ़ी कम हो गए हैं। तो आ, कह सकते हैं कि अब युवाओं को लंबा इंतज़ार करना पड़ सकता है, चुनाव के बाद भी उन्हें और भी लंबा इंतज़ार करना पड़ सकता है। तो हमारे इस वीडियो बनाने का यही मकसद था, आपको कुछ जानकारी देना, आप कुछ समझे जाने। आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। धन्यवाद, थैंक यू.